Hello everyone, welcome to Love kitchen. आज हम लोग सीखने वाले हैं Omelette, लेकिन ये नॉर्मल सा Omelette नहीं है जो हम लोग रोज़ाना बनाते हैं। ये Brinjal and tomato omelette है जो बनाना बहुत ही आसान है और खाने में बहुत ही टेस्टी। तो देर ना करके हम लोग देख लेते हैं क्या क्या चाहिए। एक बैगन चाहिए और टमाटर, दो अंडा चाहिए, तीन भी आप यूज़ कर सकते हो, एक मिर्चा। Brinjal को कर लिया है स्लाइस और टमाटर को भी दो दो पीस करके हमें चाहिए। चॉप कर लिया है रेड चिली को और दो एक हम लोगों ने यहाँ पे छोटे से बाउल में हम लोगों ने कर लिया है अलग अलग। एक अंडा के साथ नमक मिक्स्ड कर लेते हैं। यहाँ पे मैंने दो अंडा लिया है, आप लोग ज़्यादा भी ले सकते हो, तीन चार, लेकिन दो अंडा तो लेना ही पड़ेगा। चिली भी हम लोगों ने डाल दिया है। तीखा आपको नहीं पसंद है तो आप इससे अवॉइड कर सकते हो। पैन बिठा दिया है, यहाँ पे कुकिंग ऑयल थोड़ा सा डाल देते हैं। थोड़ा सा तेल गरम होने के बाद यहाँ पे बैगन का जो स्लाइस है वो हम लोग डाल देंगे। आप लोग चाहे तो इसी टाइम नमक और हल्दी मैरिनेट करके भी फ्राई कर सकते हो या फिर बाद में भी इसमें डाल सकते हो। ज़्यादा कुछ भी झंझट नहीं है, हल्का सा भूख हो या फिर सुबह का ब्रेकफास्ट दो मिनट में बैचलर भी यहाँ पे बना सकते हो, बहुत ही आसान है। जैसे कि मैंने मैरिनेट नहीं किया था तो मैंने नमक इसमें थोड़ा सा छिड़क दिया और इसे पलट लिया। इसे पलट लेंगे ऐसे ही, ज़्यादा ही तेल मैंने यूज़ नहीं किया। टमाटर डाल देने के बाद अब थोड़ा सा हल्दी यहाँ पे डालेंगे तो कलर आ जाएगा। तेल के साथ हल्दी को हम लोग मिक्स कर लेंगे और बहुत ही अच्छे से बैगन और टमाटर के साथ लगा लेंगे, थोड़ा सा अलट पलट के। इसे होने देते हैं, गैस का फ्लेम मीडियम टू स्लो रख के इसे फ्राई होने देते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करना। आप लोग लाइक करते हो तो हमें बहुत अच्छा लगता है और भी वीडियो बनाने के लिए दिल करता है कि नया recipe बनाया जाए। यहाँ पे डाल देंगे अब हम लोग अंडा और इसके ऊपर रख देंगे ये बैगन का जो स्लाइस है, इसको रखेंगे इसके ऊपर ताकि लेयर बन जाए नीचे से भी। यहाँ पे रखने के बाद अब फिर से हम लोग इसके ऊपर से एक लेयर बनाएंगे। अंडा इसके ऊपर से थोड़ा सा डालेंगे, इसके ऊपर से डालेंगे और साइड से भी, ताकि एक बैकग्राउंड सा बने। इसके ऊपर टमाटर भी उठा के रख देंगे, फिर लेयर बनाएंगे। इसमें ज़्यादा कोई झंझट नहीं है, बहुत ही सिंपल है, लेयर लेयर ही तो बनाना है। इसके ऊपर फिर से हम लोग रख रख देंगे यही Brinjal का स्लाइसेस। कुछ नया ट्राई करना है तो ये थोड़ा सा स्लाइसेस <laughs> उठाना इतना तो बनता ही है। फिर से एक लेयर बना देंगे।
ये लेयर बन गया इसके ऊपर से और ये एक साथ में चिपक भी जाते हैं और देखने में भी बहुत यूनिक सा लगता है। इसके ऊपर ये आखिरी जो टमाटर का स्लाइसेस है ये रख देते हैं। ये अभी इसके ऊपर जितना मिक्स्ड था हम लोगों का ये पूरा डाल देंगे और साइड से भी इसको आने देंगे। एक्स्ट्रा जो एग हम लोगों ने रखा था उसके साथ थोड़ा सा नमक मिला लेंगे और इसको ऊपर से डालते जाएंगे वाइट पार्ट को। येलो पार्ट को इस टाइम तोड़ना नहीं है, इस टाइम तोड़ देने से इसके ऊपर आ जाएगा टमाटर के स्लाइस के ऊपर और जो हम लोग बनाना चाहते हैं वो नहीं बनेगा। इसे साइड में जहाँ आना था यहाँ पे ठीक जगह पे आ गया है, इसको होने देते हैं एक मिनट तक। तब तक इसके ऊपर से थोड़ा सा रेड चिली जो चॉप किया था उसे थोड़ा सा खूबसूरती के साथ हम लोग सजा लेते हैं ताकि ये देखने में और भी ज़्यादा सुंदर लगे। यहाँ पे रेड हो गया है, एक ग्रीन डाल देंगे यहाँ पे और कुछ भी नहीं करना है। दो मिनट तक स्लो फ्लेम में यहाँ पे कुक करना है। आपको अगर येलो पार्ट सॉफ्ट अच्छा लगता है तो आप इसी टाइम उतार के इंजॉय कर सकते हो और अगर नहीं पसंद है तो आप इसे जैसे मैं कर रही हूँ यहाँ पे एक मिनट के लिए पलट के आप खा सकते हो। ये पलटने के बाद भी इसीलिए ये brinjal और टमाटर का स्लाइसेस अलग नहीं हुआ क्योंकि हम लोगों ने अंडा का लेयर बनाया था, इसीलिए हो गया है एक मिनट के लिए। इसमें आ, मुझे लगता है और ज़्यादा टेस्टी लगता है। और न्यू स्टाइल में Omelette recipe आप लोग घर पे ज़रूर ट्राई करना। मुझे कमेंट करके बताना कि आप लोग बनाए हो, कैसा बना है। सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना। आज के लिए इतना ही। Tata, bye bye, take care.